Hello Learners, Welcome to Channel तो जैसा कि आपको पता है कि Small Scale Industry यानि की SSI जिसको आप MSME यानि Micro Small Medium Enterprises के नाम से जानते हैं तो यहाँ पर जो है Micro Small Medium Enterprises को Manufacturing और Service Sector को अलग-अलग Classify किया गया है तो अगर MSME D Act यानि Micro Small Medium Enterprises Development Act 2006 के According यह Classification था जिसमें की Manufacturing Enterprises है तो उसको Micro कहा जाएगा अगर वहाँ पर Investment अप्टू 25 लाग रुपीज है तो वहीं पर Small Manufacturing Enterprise कहा जाएगा अगर Investment 25 लाग से 5 करोड के बीच में है तो वहीं पर Medium Enterprise कहा जाएगा Manufacturing Industry को अगर वहाँ पर जो Investment है Plant Mercedes Equipment में वह अप्टू 10 करोड है यानि की 5 करोड से 10 करोड के बीच में इंवेस्टमेंट है तो वह जो है Medium Enterprise कहा जाएगा इसे तरह के सर्विस सेक्टर को अलग से कटेग्राइज किया था जहाँ पर दिखाया कि सर्विस सेक्टर माइक्रो में आएगा अगर Investment 10 लाग रुपए तक है वही पर Small में आएगा अगर Investment 10 लाग से 2 करोड के बीच में है और वही पर Medium में आएगा सर्विस सेक्टर अगर Investment 2 करोड से 5 करोड के बीच में है लेकिन यह जो Classification है 30th June 2020 तक जो है Applicable है इसके बाद से जो Classification जो है Revise की गई है और New Revise Scheme जो की 1 जुलाई 2020 से Applicable होगी तो आपके सामने यह News Classification है यहाँ पर आप देख सकते है Revised MSME Classification जो की MSME की वेबसाइट पर भी अब लेबल है आप वहाँ से भी देख सकते हैं तो Enterprise यहाँ पर क्या है कि सबसे इंपॉर्टर जीज़ की MSME Act has been modified with effect 1st July 2020 Accordingly manufacturing and service sector has been merged जाने कि पहले इससे पहले 23 जून 2020 तक जो है manufacturing sector का अलग classification था investment के basis पर और service sector का अलग classification था investment के basis पर आपने देखा कि manufacturing के लिए अलग investment limit है और service sector के लिए अलग investment limit है उसके इससे पर माइक्र इंटरप्राइज में कटेग्राइज होते हैं लेकिन अब जो है उसको revise कर दिया गया है अब जो है माइक्रो इंटरप्राइज कब कहलाएगा तो अगर investment in plant and machinery और equipment जो है वो एकसीड नहीं करती है 1 करूर रूपीज does not exceed 1 करूर रूपीज and turnover जो है वो does not exceed 5 करूर एसा enterprise जहाँ पर investment in plant and machinery and equipment does not exceed 1 करूर रूपी and turnover does not exceed 5 करूर रूपीज तो वो micro enterprise कराएगा वहीं पर small enterprise कब कहलाएगा अगर investment in plant and machinery और equipment does not exceed 10 करूर रूपीज and turnover does not exceed 50 करूर रूपीज यानि 10 करूर से ज़्यादा investment नहीं होना चाहिए और 50 करूर से ज़्यादा turnover नहीं है तो व इंटर्पराइज कहलाएगा वहीं पे अगर इंवेश्टमेंट इप्लांट अंट करते एक्ड मेंट अक्सीड नहीं करता है 50 रुपीज एंड टैन्वर टैननोगे साथ 250 करोड रुपए से ज़्यादा एक्सिट नहीं करता है तो वो मेडियम इंटरप्राइज में आएगा तो यह क्लासिफिकेशन नया क्लासिफिकेशन है एक जुलाए 2020 से अप्लिकेबल है MSMAD Act 2006 को मॉडिफाइड करके एक जुलाए 2020 से अप्लिकेबल हुआ है तो यहाँ पर manufacturing और service sector को दोनों को merge कर दिये गए है अब service sector के अलग से classification नहीं है दोनों ही आच्छा है वो service sector हो चाहे manufacturing sector हो तो अगर एक करोड तक जो है investment है तो वो micro में आएगा 10 करोड तक अगर investment है तो small में आएगा और 50 करोड तक investment है तो medium में आएगा यानिकि एक करोड से 5 एक करोड से 10 करोड के बीच investment है तो small 10 करोड से 50 करोड के बीच में investment है तो medium और up to 1 करोड तक investment है तो micro enterprise में आएगा और turnover की बास से करें तो 5 करोड तक का turnover है तो micro 5 से 50 करोड का turnover है small enterprise और 50 से 200 करोड का turnover है तो medium enterprise में आजाएगा तो यह new classification है आपको पता होने चाहिए विश्व अल्डविस्ट की पहुचेंगे